राधे राधे दोस्तों, बच्चा होने के बाद ये खाया जाता है, इस बात को मैं मानती हूँ, लेकिन जब खाने में बहुत ही अच्छा हो और ठंडियों में ये बहुत ही हेल्दी हो तो क्यों ना हम इसे ऐसे भी कभी-कभी बना करके खा लिया करें। हमारे नाश्ते के प्लेट में आप देख रहे हैं पाव भाजी है, भाजी जिसमें हमने नींबू और प्याज डाल दिया है। ये है एक कटोरी भर करके हमने लिया है स्वाद से भरपूर वो रेसिपी जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। इसमें देखा आपने, हमने ढेर सारा भर के घी डाल दिया है। घी डालने के बाद स्वाद दोगुनी से बढ़ कर के चार गुनी हो जाती है और खाने में तो ये इतना लाजवाब लगता है कि आप पूछो ही मत। और इसका एक सीक्रेट बात बताऊँ, इसको खाने के बाद हमारे घर की सास भी बड़ी खुश हो जाती हैं। आइए हम इसकी सिंपल सी रेसिपी को देखते हैं। हमने आधा कप मखाना, काजू, नारियल और बादाम ले लिया है, अखरोट केवल तीन लिया है। इन सबको हम एक ही साथ जार में डालेंगे और उसको अच्छे से ग्राइंड करना है और इसमें आधा ग्लास के करीब पानी भी ऐड कर लेंगे। यहाँ देखिए, ग्राइंड करने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी इतनी पतली ही होनी चाहिए। अगर आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स को आप रात में भी भिगा सकते हैं, उससे आपका ड्राई फ्रूट्स बड़े ही आसानी से पिस जाएगा। इसको बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई में दो चम्मच, बड़ा चम्मच घी डाला है, उसमें थोड़ा जीरा भी डाल दिया है। इसके बाद हमने जो ग्राइंड किया हुआ था सारे ड्राई फ्रूट्स को कढ़ाई में डाल दिया है, ठीक है। इसके बाद फिर हमने बहुत थोड़ा सा वन पिंच के बराबर हल्दी डाल दिया है। इससे इसका टेस्ट भी बड़ा अच्छा आता है और ये देखने में भी बड़ा ही अच्छा लगता है। अब हमें इसे लगातार भूनना है, इसे छोड़िएगा नहीं, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। अब हम इसमें आधा चम्मच पीसी सौंठ का पाउडर, मार्केट में आपको बड़े आसानी से मिल जाता है, उसको भी हम इसमें डाल देते हैं। अगर आपके पास पीसा सौंठ नहीं है तो कोई बात नहीं, आप अदरक को थोड़ा सा ले करके उसे अच्छे से ग्राइंड करके या कूच करके डाल दीजिएगा। देखिए मैंने यहाँ पर मसाले को कितने अच्छे से भून लिया है, चारों तरफ घी बाहर आ गया है। जैसे हम नॉर्मल मसाला भूनते हैं जस्ट उसी तरह हमने भूनना है। अब हम यहाँ पर डेढ़ गिलास के करीब पानी डाल लेंगे। अब और इसे अच्छे से नीचे से चलाते हुए खूब बढ़िया से पानी और ड्राई फ्रूट्स को मिला लेंगे, क्योंकि थोड़ा ये नीचे नीचे लगने लगता है, इसलिए हमें खूब अच्छे से इसे मिलाना है। यहाँ पर देखिए कितने अच्छे से हम मिला रहे हैं और यहाँ पर हमारा जो पानी और ड्राई फ्रूट्स था वो खौलने लगा।
और चूल्हे का फ्लेम तेज़ ही रहेगा। यहाँ हमने एक कटोरी भुना हुआ आटा लिया है, जो अच्छे से भुना होना चाहिए। और जितना आटा लिया है जस्ट उसी के बराबर हमें चीनी लेना है। चीनी को आप कम या ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। देखिए, हमने इन दोनों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिया और मिक्स करने के बाद हमें कम से कम सात मिनट तक इसे लो फ्लेम पर और पकाना है। एक बात का और ध्यान रखना आप लोग कि बहुत ज़्यादा इसे गाढ़ा नहीं करना है। ये जो उछवानी हमारा बना है, इसको थोड़ा सा पतला ही रखते हैं, तभी ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। लीजिए, आपका नया डिश बन करके तैयार हो गया है। ढेर सारा घी डालिए और मज़ा करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।